हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज इधर हम देखेंगे थर्टी MATHS के QUESTION NCL के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहला QUESTION है, यदि एक मोटर नौ सेकंड में सौ मीटर चलती है तो इसकी चाल किलोमीटर प्रति घंटे में क्या होगी? तो इसकी चाल कितनी हो जाएगी? हंड्रेड डिवाइड बाई नाइन। अगर आपको इसको किलोमीटर प्रति घंटे में कन्वर्ट करना है तो आपको eighteen by eighteen by five से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यदि अगर किलोमीटर प्रति घंटे में दिया हुआ है और उसको मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करना है तो उसे आपको फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ इसको कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ टू ट्वेंटी यानी कि फोर्टी आएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्टी। अगला देखते हैं, प्रत्येक तीन वर्ष के अंतराल पर जन्मे पाँच बच्चों की उम्र का योग पचास वर्ष है। सबसे छोटे उम्र के सबसे छोटे बच्चे की उम्र कितनी होगी? तो मान लेते हैं कि पहला जो सबसे छोटा उसका एक्स है, तो तीस जो अगला होगा वो तीन वर्ष अधिक होगा, तो यानी कि एक्स प्लस थ्री। अब उसका वाला अगला वाला भी तीन वर्ष अधिक होगा, तो यानी कि एक्स प्लस सिक्स, उसका अगला वाला भी इसी तरह से होगा एक्स प्लस नाइन और यहाँ एक्स प्लस ट्वेल्व। जब इसको सम करेंगे तो यहाँ कितना आएगा, फाइव एक्स प्लस ये आ जाएगा थर्टी। तो बोल रहा है इसका टोटल सम है पचास, तो five x equal to thirty इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी, तो एक्स इक्वल टू फोर आएगा, यानी कि सबसे छोटा वाला का उम्र कितना आ जाएगा, चार वर्ष। आगे देखते हैं, अनिल ने हिसाब लगाया कि अपनी कार से साठ किलोमीटर किलोमीटर दूर दूरी तय करने में उसे पैंतालीस मिनट लगेंगे। यदि उसकी कार की चाल पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे घटा दी जाए तो वही दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? तो पहले इसकी चाल ज्ञात करेंगे, तो यानी कि सिक्सटी या फोर्टी फाइव। अब ये मीट मिनट में है, तो अगर इसको घंटे में कन्वर्ट करना है तो साठ से डिवाइड कर देंगे, यानी कि साठ ऊपर चल जाएगा, sixty into sixty divide by forty five, तो यहाँ से आ जाएगा इसका एट्टी किलोमीटर प्रति घंटे आ जाएगी, यानी कि एट्टी किलोमीटर प्रति घंटे आ जाएगी। फिर अब इसमें से पंद्रह घटा देंगे, पंद्रह घटाएंगे यानी कि इसकी स्पीड अब कितनी हो गई है, सिक्सटी फाइव। तो अब इसका और दूरी कितना है, साठ, तो समय निकल जाएगा इससे मेरा, पर समय आएगा वो घंटे में आ गया। अब घंटा है तो इसको साठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तब ये मिनट में आ जाएगा। तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये थर्टीन और ये आ जाएगा ट्वेल्व, यानी कि twelve into sixty divide by thirteen. जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो fifty five point three eight minute आएगा। आगे देखते हैं, एक आयत की प्रत्येक भुजा को 20 परसेंट बढ़ाने पर आयत के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? ऐसा क्वेश्चन जब भी जब प्रतिशत वाला आए और उसमें भुजा की लंबाई ना दी हो तो आप अपने से कुछ मान लीजिए, या तो आप एक मान सकते हैं, दस मान लीजिए या हंड्रेड मानिए, इससे आंसर निकालने में आसानी होता। तो यहाँ पास ये मान लीजिए आयत है, ठीक है, मान लेते हैं इसका भुजा भी दस है, ये भी दस है, ठीक है। जब इसमें बीस परसेंट की वृद्धि कर देंगे तो ये कितनी हो जाएगी, बारह, और ये भी हो जाएगी बारह। तो इसका क्षेत्रफल कितना था, इसका क्षेत्रफल आएगा हंड्रेड और इसका कितना आएगा, इसका आएगा वन फोर्टी फोर। तो यहाँ से ये डायरेक्ट पता चल जाएगा कि ये फोर्टी फोर परसेंट बढ़ा है, तो आंसर हो जाएगा फोर्टी फोर। अगला है चौदह, छः और अट्ठाईस में चतुर्थ अनुपात ज्ञात करना है। तो चतुर्थ अनुपात के लिए क्या होता है, A by B C D, ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, तो यानी कि फोर्टीन, सिक्स और twenty eight divide by X हो जाएगा। तो यहाँ टू और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा x equal to six into two, यानी कि ट्वेल्व आएगा, तो ट्वेल्व आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, चौबीस, छियानवे और छत्तीस का लघुत्तम समावर्तक होगा। तो इसका पहले हम गुणनखंड निकालेंगे तो चौबीस का हो जाएगा आपका two into two into two into three और नाइन्टी सिक्स का होगा two into two into two into two into two into three ये होगा, और थर्टी सिक्स का हो जाएगा two into two into three into three. तो इसमें जो मिलेगा उसको एक बार लेंगे, ये कॉमन हो गया, ये कॉमन हो गया और ये थ्री कॉमन हो गया, तो two into two into three, और जो एक बार आए उसको भी एक बार ले लेंगे, टू की पावर थ्री एंड थ्री। तो जब इसको इंटू करेंगे तो ये टू एट एट आंसर आएगा। अगला देखते हैं, थर्टी और फिफ्टी के बीच सभी विषम संख्याओं का योग होगा। तो विषम संख्या आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, थर्टी वन, थर्टी थ्री, ऐसे कर करके आप सारा सम निकाल सकते हैं, तो आपका आंसर आएगा फोर हंड्रेड। अगर इसको दूसरी तरीके से करें, अगर इसको दूसरी तरीके से करना चाहें तो जैसे कि थर्टी से फोर्टी के बीच अगर हम विषम संख्या निकालें तो थर्टी वन, थर्टी थ्री ऐसे लेंगे। तो इसको हम टेन, वन से और टेन के बीच में अगर हम निकालें तो one, one, three, five, seven, nine आएगा, तो इसका सम होगा ट्वेंटी फाइव। अगर हम इसमें थर्टी प्लस कर दें, इसमें थर्टी प्लस कर दें, इसमें भी थर्टी प्लस कर दें, इसमें भी थर्टी, इसमें भी थर्टी, तो यानी कि थर्टी इंटू फाइव, तो one fifty plus twenty five, twenty five कर देंगे तो ये आ जाएगा आपका ये आपके थर्टी से फोर्टी के बीच में विषम संख्या का योग हो जाएगा, यानी कि वन सेवेंटी फाइव। इसी तरह से हम फोर्टी के लिए भी निकाल लेंगे, तो फोर्टी के लिए भी twenty five plus forty into five आएगा, यानी कि twenty five plus two hundred, यानी कि टू ट्वेंटी फाइव। तो टोटल सम कितना हो जाएगा, two two five plus one seventy five, तो ये आ जाएगा फोर हंड्रेड, तो फोर हंड्रेड आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, यदि किसी संख्या तथा उसके एक बटे पाँच भाग में अंतर बीस है तो वह संख्या क्या होगी। मान लीजिए कि संख्या है x और उसका एक बटे पाँच वाला भाग से अंतर बीस आ रहा है, तो x कॉमन ले लेंगे तो ये आ जाएगा one upon one by five और ये आ जाएगा ट्वेंटी, तो four by five equal to twenty हो जाएगा। तो यहाँ पाँच और ये इंटू हो जाएगा इससे, तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दो सौ पच्चीस का गुणा क्या है जीरो दशमलव बारह से और फिर माइनस किया है जीरो दशमलव जीरो चार इंटू दो सौ पच्चीस, तो दो सौ पच्चीस कॉमन ले लेंगे इधर और फिर जीरो दशमलव वन टू जीरो दशमलव जीरो फोर, तो दो दो पाँच इंटू जीरो दशमलव जीरो आठ आएगा, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन आ जाएगा। आगे देखते हैं, यदि विनिमय दर प्रति सौ रुपये के लिए सात दशमलव पाँच डॉलर हो तो पाँच सौ पचास के बराबर कितने डॉलर होंगे। तो सौ के लिए सात दशमलव पाँच है तो पाँच सौ के लिए कितने होंगे, एक्स होंगे। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ टू ये इलेवन, तो x equal to seven point five, seven point five into eleven divide by two होगा। तो इसको सॉल्व करेंगे तो इकतालीस दशमलव दो पाँच आएगा आंसर। आगे देखते हैं, यदि छः आदमी एक सौ अड़सठ सॉल सात दिन में बनाते हैं तो आठ आदमी पाँच दिन में कितने सॉल बनाएंगे। तो एक सौ अड़सठ साल सात दिन में बने हैं तो एक दिन में कितने बने होंगे, तो एक दिन में बने होंगे एक सौ अड़सठ बटे सात कर देंगे तो एक दिन का आ जाएगा कितना, दो फोर ट्वेंटी फोर। और छः आदमी बनाए हैं तो एक आदमी ने कितना बनाया है, डिवाइड बाई छः कर देंगे तो चार, एक आदमी एक दिन में चार साल बनाया है। तो आठ आदमी हैं तो आठ आदमी एक दिन में कितना बनाएंगे, तो बत्तीस, एक दिन में बत्तीस बने हैं तो पाँच दिन में कितने बनेंगे, जीरो और सिक्स, यानी इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक सौ साठ आ जाएगा आंसर। अगला देखते हैं, पाँच सौ चालीस, पंद्रह सौ चालीस के एक बटे सात का बीस प्रतिशत कितना होगा? तो यहाँ पंद्रह सौ चालीस है का एक बटा सात का बीस परसेंट निकालेंगे तो बीस बटे हंड्रेड, तो इसको सॉल्व कर देंगे, कितना आ जाएगा टू टू इंटू टू हो जाएगा ये वाला, तो फोर्टी फोर आएगा, तो फोर्टी फोर आंसर हो जाएगा। अगला है जीरो दशमलव जीरो जीरो वन सिक्स का वर्गमूल होगा। तो पहले सोलह को आप परिमेय में कर लीजिए, तो यहाँ आ जाएगा सोलह, चार है तो चार जीरो हो जाएगा। इसका वर्गमूल निकाल देंगे तो सोलह का कितना हो जाएगा चार और इसका हो जाएगा सौ। तो अब इसे डिवाइड कर देंगे तो कितना हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो चार। अगला देखते हैं, यदि वर्ग के विकर्ण छः इंच हो तो उस वर्ग का क्षेत्रफल कितना होगा? तो जैसे ये वर्ग है, इसका विकर्ण कितना है छः इंच, और ये मान लीजिए x है, ये भी x है, तो क्षेत्रफल कितना होगा, लंबाई गुणे चौड़ाई या दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक्स स्क्वायर होगा, ये एरिया हो जाएगा, या आप एरिया हो जाएगा, ये एरिया निकालना है हमें, तो अभी यहाँ पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे तो x square plus x square equal to thirty six, तो यहाँ जाएगा two x square equal to thirty six, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू आ जाएगा एटीन, तो क्षेत्रफल कितना आ गया एटीन, तो एटीन आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, दो संख्या का गुणनफल एट सेवेंटी फाइव है तो बड़ी संख्या ज्ञात करो। तो बड़ी संख्या ज्ञात करने के लिए हमें ये हिट एंड ट्रायल मेथड से करना पड़ेगा। तो जैसे कि इधर पाँच है तो पाँच के लिए कब कब आएगा पाँच, जब फाइव का फाइव से गुणा हो या कुछ और हो यहाँ पास, या फाइव का थ्री से गुणा हो। तो आप यहाँ पास पच्चीस से अगर डिवाइड करेंगे तो यहाँ पास थर्टी फाइव आएगा, ये पूरा पूरा भाग चला जाएगा, यानी कि थर्टी फाइव इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, या आप इसको गुणनखंड वृद्धि से भी कर सकते हैं। अगला देखते हैं, यदि साठ मीटर ऊंचाई की मीनार की परछाई बीस रूट थ्री मीटर लंबी हो तो सूर्य का उन्नयन कोण होगा। तो जैसे ये मीनार है साठ मीटर है और इसकी परछाई कितनी है बीस रूट थ्री, तो ये थीटा होगा। तो यहाँ पर टेन थीटा लगा देंगे, टेन थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा, होता है लंब बटे आधार होता है, तो sixty divide by twenty root three, तो हो जाएगा थ्री तो यह हो जाएगा, सॉरी, तो यह हो जाएगा कितना, सिक्सटी ये था, ये रूट थ्री था, ट्वेंटी रूट थ्री, तो टेन थर्टी कितना हो जाएगा, टेन थीटा इक्वल टू हो जाएगा sixty divide by twenty root three, तो हो जाएगा थ्री, यानी कि tan theta equal to root three आ जाएगा, क्योंकि थ्री का होता है root three into root three, ये रूट थ्री आ जाएगा, कट जाएगा तो रूट थ्री आंसर आ जाएगा। और रूट थ्री कब आता है, जब उसकी वैल्यू सिक्सटी होती है, सिक्सटी डिग्री होती है। तो आगे देखते हैं, ए बी और सी की आयु का कुल योग नब्बे वर्ष है। दस वर्ष पहले उनकी आयु में अनुपात one raise to two raise to three का अनुपात था, तो बी की आयु इस समय कितनी है? तो दस वर्ष पहले, तो तीनों में से तीनों की दस दस वर्ष घटा देंगे तो उस दस वर्ष पहले सम कितना हो जाएगा, तो जब तीन तीन तीनों के दस दस घटा देंगे तो नब्बे में से तीस घट जाएगा, तो यानी कि साठ आ जाएगा। अब बोल रहा उनकी आयु का अनुपात इतना था, तो मान लेते हैं कि पहले वाले का एक्स था, तो दूसरे वाले का टू एक्स होगा और तीसरे वाले का कितना होगा, थ्री एक्स, तो कितना हो जाएगा सिक्स एक्स इक्वल टू साठ, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, दस वर्ष। तो बी की पूछा है तो यहाँ पर टू एक्स कर देंगे, तो यानी कि ट्वेंटी, दस वर्ष पहले ट्वेंटी था तो अभी दस और जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा थर्टी, तो थर्टी आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, दो बेलनाकार बर्तनों की त्रिज्या थ्री रेस्ट टू वन के अनुपात में है तथा ऊंचाइयाँ वन रेस्ट टू थ्री के अनुपात में है, तो उनके आयतन आयतन में अनुपात होगा। तो आयतन पहले आयतन बेलना बेलन का आयतन कितना होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, तो यानी कि आर वन are to ले लेते हैं, आर वन आर वन, और यहाँ ले लेते हैं are to का स्क्वायर एच वन, ये वॉल्यूम वन और ये वॉल्यूम टू, तो पाई पाई तो कैंसिल हो जाएगा, पाई पाई कैंसिल हो गया। अब इधर कितना हो जाएगा, आर वन और are to का स्क्वायर कर सकते हैं, आर वन are to, यानी कि थ्री बाई वन का स्क्वायर इंटू ऊंचाई कितना है वन बाई थ्री, तो ये नाइन बाई थ्री हो जाएगा, काट देंगे तो थ्री थ्री और यहाँ वन हो जाएगा, यानी कि थ्री रेस टू वन का अनुपात होगा। अगला देखते हैं, अगला है कि घास के एक मैदान घास के एक वृत्ताकार मैदान के बाहरी सीमा से लगा हुआ चारों ओर तीन मीटर चौड़ा रास्ता है। यदि मैदान की परिधि थर्टी सिक्स पाई मीटर हो तो रास्ते का क्षेत्रफल होगा। मान लीजिए कि मान लीजिए कि ये मैदान है और बोल रहा है इसके तीन मीटर चौड़ा रास्ता है, ये तीन मीटर का है और इसकी परिधि दी हुई है थर्टी सिक्स। तो परिधि कितनी होती है, टू पाई आर होता है। तो टू पाई आर का कितना दिया, थर्टी सिक्स। तो पाई थर्टी सिक्स पाई दिया हुआ है तो पाई कैंसिल हो गया, तो आर कितना हो जाएगा यहाँ पर एटीन। तो बाहर का, बाहर की ये अंदर के परिधि हो गई, बाहर की परिधि कितनी हो जाएगी, तीन जोड़ देंगे, दूसरा तीन जोड़ देंगे तो इक्कीस आ जाएगा, इक्कीस आ जाएगा तो अंदर वाले का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। तो अंदर वाले का क्षेत्रफल पाई आर वन का स्क्वायर निकाल लेंगे, यानी कि पाई इंटू आर वन कितना है, एटीन का स्क्वायर, और बाहर वाले का कितना हो जाएगा, पाई इंटू ट्वेंटी वन का स्क्वायर। अब बाहर वाले में से अंदर वाले को घटा देंगे तो इस वाले रास्ते का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो इसको आप कर लीजिएगा, इसका आंसर आएगा three sixty eight sixty seven point three eight वर्ग मीटर। आगे देखते हैं, किसी साधारण ब्याज की दर से, किस साधारण ब्याज की दर से चार सौ रुपये का धन चार वर्ष में चार सौ अस्सी हो जाएगा। तो यानी कि ब्याज कितना मिला यहाँ पास, अस्सी रुपये। और सूत्र क्या होता है, मूलधन इंटू समय इंटू दर बटे हंड्रेड। तो यहाँ पास चार सौ इंटू वर्ष कितना है, चार, और दर हमें निकालना है बटे हंड्रेड। इसको सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ जाएगा टू जीरो फाइव से करेंगे तो फाइव आ जाएगा, तो यानी कि पाँच परसेंट। आगे देखते हैं, पाँच संख्याओं का औसत बीस है, यदि प्रत्येक में आठ जोड़ दिया जाए तो नई संख्याओं का औसत क्या होगा। तो पाँच संख्या दिया हुआ है तो उसका सम कितना हो जाएगा, तो बीस इंटू पाँच, तो टोटल सम कितना हो गया हंड्रेड। अब बोल रहा है प्रत्येक में आठ जोड़ दिया जाए, यानी कि इसमें क्या बोल रहा है, प्रत्येक में आठ, यानी कि फोर्टी और जोड़ रहा है, तो कितना हो जाएगा वन फोर्टी। अब इसका औसत निकाल देंगे, फिर से पाँच से डिवाइड कर देंगे, पाँच से डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, एक पेड़ पर कुछ तोते बैठे हैं, पेड़ के नीचे बकरियां चर रही है, उनके सिरों की कुल संख्या पैंतीस है तथा पैरों की कुल संख्या नब्बे है, तो तोतों तोते की संख्या बताना है। तो इसका जब ये भी आप फोर लेग वाले का निकालेंगे तो आपको यहाँ पर two H minus L by two रखना है। जब आप टू वाले का निकालेंगे तो ये इधर फोर हो जाएगा, तो हमें टू लेग के लिए निकालना है, तो यहाँ आ जाएगा कितना, four H minus L divide by two. तो four into thirty five minus leg कितना है नाइन्टी डिवाइड बाई टू, इसका करेंगे तो शायद ट्वेंटी फाइव आएगा। आगे देखते हैं, ए कोई काम छः दिन में कर सकता है, बी वही काम बारह दिन में कर सकता है, तो दोनों मिलकर वही काम करने में कितना समय लगाएंगे। तो मान लेते हैं ए एक काम को एक दिन में कितना करेगा, वन बाई सिक्स करेगा। अब बी उसी काम को एक दिन में कितना करेगा, सॉरी मान लेते ए उसी काम को कितना करेगा, वन एक दिन में वन बाई सिक्स करेगा, एक दिन में वन बाई सिक्स काम करेगा, बी उस वन बाई बारह काम करेंगे। और ये दोनों एक दिन में कितना काम करेंगे, one by six plus one by twelve. तो एक दिन में कितना काम करेंगे ये लोग, तो इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा बारह टू प्लस वन यानी कि थ्री बाई ट्वेल्व, इसको काटेंगे तो वन बाई फोर, यानी कि ये एक दिन में वन बाई फोर काम करेंगे। तो इसी तरह इसको जोड़ते जाएंगे जब तक ये वन ना आ जाए, प्लस वन बाई फोर। तो ये चार बार में, यानी कि इसको बस पलट देना है तो आ जाएगा, ये चार दिन में पूरा कर लेंगे। आगे देखते हैं, यदि पाँच वर्ष पूर्व राम की उम्र श्याम की उम्र की एक बटे तीन थी, राम की वर्तमान उम्र सत्रह वर्ष है, तो श्याम की उम्र क्या होगी। पाँच वर्ष पूर्व मान लेते हैं इसकी उम्र अभी राम की उम्र आर है, पाँच वर्ष पूर्व, पाँच वर्ष पूर्व हो गया, और श्याम की उम्र अभी है और माइनस पाँच वर्ष एक बटा तीन थी, तो अभी राम की उम्र कितनी है सत्रह, सत्रह इधर रख देंगे, सत्रह माइनस पाँच तो कितना हो जाएगा बारह, और यहाँ श्याम माइनस पाँच डिवाइड बाई तीन, तो इसको इंटू कर देंगे तो बारह तिया छत्तीस, और ये माइनस में इधर तो प्लस में आ जाएगा, छत्तीस प्लस पाँच इकतालीस, यानी कि श्याम की उम्र अभी इकतालीस वर्ष है। आगे देखते हैं, आठ सौ संतानवे का स्क्वायर निकालना है, तो इसको अगर आपको जल्दी कर आ, या तो आप डायरेक्ट इंटू कर लीजिए, अगर इसको जल्दी से निकालना चाहते हैं तो आप अगर एट नाइन्टी सेवन को एट नाइन्टी सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो अब जब इधर मल्टीप्लाई करेंगे सात इंटू सात तो उनचास, यानी कि इकाई का अंक इसका नौ ही आना है। तो पहले आप इसमें देखेंगे इसमें और इसमें नौ आ रही है। अब इसमें पाँच डिजिट है, इसमें छः डिजिट है। आप एट हंड्रेड को जल्दी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो इसमें कितना आ जाएगा, चार जीरो आएंगे और आठ आठ आई चौंसठ, यानी कि चार जीरो और चौंसठ, यानी कि छः अंक आ रहे हैं। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि ये वाला आंसर होगा। आगे देखते हैं, यदि किसी संख्या, यदि संख्या जो संख्या दी हुई है पूर्ण रूप से नौ से विभाज्य है, तब रिक्त स्थान की जगह सबसे भरने में सबसे छोटी पूर्णांक कौन सी होगी। तो देखिए इसको पहले सारे को सम करेंगे, जैसे two plus four plus seven plus plus x ले लेंगे उसकी जगह, plus six plus सेवन प्लस नाइन करेंगे और इसको तीन से डिवाइड करके देखेंगे। तो तीन से डिवाइड करने के लिए जितना बच रहा होगा वो उसका आंसर होगा। तो इसका आंसर आएगा वन आएगा। आगे देखते हैं। यदि a raise to b two by five है, b raise to c three four by three है, c raise to d two by one है, तो a raise to c raise to d का मान निकालना है। तो कैसे निकालेंगे? तो ए बाई बी है, कितना दिया हुआ है? टू बाई फाइव दिया हुआ है। तो हम इसको यहाँ पर से बी को इधर ले जा सकते हैं, यानी कि ये हो जाएगा a two by five b. जब इसको सी से ही करेंगे तो हम टू बाई फाइव को ऐसे ही लिख देंगे और जो सी वाला दिया हुआ है उसको ऐसे लिख देंगे फोर बाई थ्री सी। अब इसको लो डी के लिए इक्वल करेंगे तो ये चीज़, ये चीज़ों को पूरा लिखेंगे two by five into four by three into, अब ये लिख देंगे two by one, two by one into d. तो ये सारे एक रेशियो में आ गए। अब इसको डिवाइड कर देंगे two into four into two से सा, सारे में नीचे डिवाइड कर दीजिए। तो ए आ जाएगा कितना, two into four into two. अब बी कितना आ जाएगा, बी टू से टू कट जाएगा, यानी कितना आ जाएगा फाइव इंटू बचा कितना फोर इंटू टू। सी कितना आ जाएगा, टू फोर कट जाएगा, सिर्फ टू से डिवाइड होगा, यानी कि five into three into two. और डी का तो पूरा ही कट जाएगा, तो डी का कितना आ जाएगा फाइव इंटू थ्री। अब मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, इसका आ जाएगा सिक्सटीन, बी का पूछा नहीं है, सी का कितना आ जाएगा थर्टी और डी का कितना आ जाएगा फिफ्टीन, यानी कि सिक्सटीन थर्टी और फिफ्टीन, तो ये डी आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, यदि y का x परसेंट थर्टीन एक्स है तो y है, तो y का x percent divide by hundred equal to thirteen x है, तो यहाँ से x से x cut जाएगा तो y कितना आ जाएगा तेरह सौ। आगे देखते हैं, एक घड़ी की सुई एक दिन में कितनी बार एक दूसरे से मिलती है? तो ये बाईस बार मिलती है। कैसे? जैसे कि मान लीजिए घड़ी एक, ये एक है, ये बारह है, तो यहाँ से स्टार्ट होती है, तो ये पहले वाले में मिली नहीं है, तो ये ऐसे मिलेगी तो ये पहली बार एक वाले पे मिलेगी। फिर इसी तरह जब ये हर घंटे मिलती रहेगी, मिलती रहेगी, मिलती रहेगी, जब ये ग्यारह बजेगा तो ये बड़ी वाली सुई जो घंटे वाली सुई है इधर होगी, तब तक बारह बज चुका होगा और ये भी इधर होगी, यानी कि पहले और अंतिम घंटे में ये नहीं मिलती है। तो इसका आंसर आ जाएगा बारह। अगला देखते हैं, यदि y by x equal to three by four है तो seven x plus three y raise to seven x minus three y का मान कितना होगा। तो आप इसको लिख सकते हैं ऐसे, seven x plus three y है, अगला है नीचे है seven x minus three y. तो अब इसमें से y कॉमन लेंगे, जब इसमें से y आप कॉमन ले लेंगे तो इसका कितना आ जाएगा, y कॉमन ले लिए तो कितना आ जाएगा, सेवन एक्स बाई वाई आ जाएगा और माइनस थ्री आएगा क्योंकि y सॉरी प्लस है तो कॉमन आ जाएगा। नीचे वाले में से y कॉमन ले लेंगे तो कितना आ जाएगा, seven x by y minus three आ जाएगा। तो y y कैंसिल हो गया और x रेस टू वाई हमें पता है तो कितना हो जाएगा, seven into three by four plus three और नीचे कितना हो जाएगा, seven into three by four minus three. तो इसको सॉल्व कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, इक्कीस माइनस चार दिया बारह, सॉरी प्लस होगा, और यहाँ कितना आ जाएगा इक्कीस माइनस बारह। तो इसको जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा थर्टी थ्री डिवाइड बाई ये आ जाएगा नाइन। तो इसको और काट देंगे तो ग्यारह बाई थ्री आ जाएगा, यानी कि पहला वाला आंसर हो जाएगा। अगर आपको ये सीरीज़ अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।